Assalamu alaikum grade 4 my name is Sadaf and I am your computer teacher students हम लोग पढ़े रहे थे अपना unit number 3 जिसका नाम है input and output devices और हम लोगों ने पढ़े थी कुछ input devices और बागी के input devices हम आज के lecture में पढ़ेंगे तो चलिए lecture के तरह जी students तो हम लोग पढ़े रहे थे input devices के बारे में और हमने बात की थी कि input devices क्या होती है ऐसी devices जो के आप लोग इस्तमाल करते हैं computer को input देने के लिए और input क्या होती है students जी input होती है वो data और instructions जो के आप लोग computer को देते हैं कि जिस पर वो processing करें और आप लोगों को output शो करें तो students हम लोगों ने पढ़ी थी कुछ input devices जैसे के trackball, keyboard, mouse और joystick तो students बाखी के input devices के बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं जो कि क्या है light pen, scanner, microphone and barcode reader तो students चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं कौन सी input device के बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं जी students तो आज हम जिस input device के बारे में पढ़ने वाले हैं उसका नाम है microphone students microphone किसलिए use होता है आप लोगों को पता है mic तो सुना होगा ना सबने जी mic क्या है students, mic है microphone की short form जी students mic क्या करता है, mic आपकी voice को record करता है और computer को input देता है क्या input देता है, आपकी voice की recording की input computer को देता है तो students चलिए इसकी definition देख लेते है it is used to input and record voice to the computer यानि के आप लोगों की voice को record करने के लिए और computer को input देने के लिए हम लोग क्या use करते है, हम use करते है microphones students, आप लोगोंने headphones तो use किये होंगे ना उन में speakers भी होते है और उसके साथ microphones भी होते है यानि कि आप लोग स्काइप वगारा पर बात करते है ना अपने relatives से जो आप लोगों से दूर रहते है तो students, हम वो किस तरह से बात करते है हम headphones लगाते हैं, जिन में क्या होते है speakers होते हैं और उसके इलावा microphones होते है microphones के जरिए हमारी voice record होती है और computer के जरिए, वो कहां जाती है दूसरे person के speakers में जाती है तो students, इस तरह से काम करते है microphones आप लोग picture देखिए जी students, ये picture में आप लोगों को क्या नजर आ रहा है ये है एक microphone जी students, चलिए आगे देखते हैं कौन से input device के बारे में पढ़ेंगे हम next है scanner चलिए देखें ये text और pictures को scan करता है जो के होती है given on the paper तो students, paper के उपर जो आप लोगों के पास pictures और text होते हैं उनको हम scan करते हैं किस के थूँ? scanner के थूँ, ठीक है? अब वो scan हम लोग क्यों करते हैं? students, आप लोगों को पता है हार्ड पेपर पर जो भी चीज लिखी हुई है वो आपका computer नहीं पढ़ सकता तो students, हमें फिर क्या करना पढ़ता है? computer की understanding के मताबिक अगर हम उसे change करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे? उस paper को scanner में रखेंगे और scanner क्या करेगा? उस paper को read करेगा तो students, वो जो file scan हो जाती है computer में उसको आप लोग बाद में save भी कर सकते हैं उसे हम store कर सकते हैं ताके आप लोगों को बाद में भी काम आ सके चलिए students, आगे देखे यहाँ पर मेरे पास लिखा है into computer understandable text and pictures अभी students, हम लोगों ने बात की है कि scanner क्या करता है, आपके paper पर दी गई information जो है उसको वो क्या करता है, ऐसी text or pictures में change कर देता है, जो के हमारा computer समझ सकता है ठीक है, next देखिए they can be stored in computer तो students, अब यह information है जो के computer समझ सकता है वो हम later on use के लिए हम क्या कर सकते हैं, उसे अपने computer में store कर सकते हैं ठीक है, जी students, तो एक बार अगर हमने उसे store कर लिया है, तो उसके बाद हमें उस paper को बार बार scan करने की ज़रुएत नहीं पड़ेगी और हम वही stored information जो है, वो use करते रहेंगे तो students, scanners होते हैं दो type के, एक होते है flatbed और एक होते है handheld, students, flatbed scanners कैसे होते हैं? जी picture में देखिए जी students, ये है एक flatbed scanner, और ये जो space आप लगों को नदर आ रहे है, students इसमें हम paper रखते हैं और फिर हम इसे बंद कर देते हैं ताकि हमारा scanner जो है, वो paper पर मजोद text और pictures को scan कर सके जी students, अब next input device कौन सी है जी students, तो second last input device जो के हम पढ़ने जा रहे हैं, उसका नाम है barcode reader चलिए देखते हैं, barcode reader क्या होता है it is used to read barcodes printed on different items in shops students, ये क्यों use होता है ये different barcodes को read करने के लिए use होता है, जो के होते हैं shops में मजोद different चीजों पर students, आप लोगों ने देखा होगा कि जो आप लोग chocolates और chips वगरा खाते हैं, तो उसके packets पर एक छोटा सा barcode बना होता है, वो barcode किस तरह आँखा होता है, students, देखिएगा वो barcode होता है कुछ ऐसा, उस पर होती है lines ठीक है, देखा होगा सबने, जी, white background के उपर जो black lines होती है, students, उनको हम कहते है barcodes, तो students, इस barcode में हो सकती है, different information जो के होती है, उस item के बारे में जिस item पर ये barcode printed होता है, ठीक है students, चलिए देखिए, आगे क्या है barcode is sequence of black lines on the white background, तो students, यह बात हम लोगों ने अभी की है, कि white background के उपर जो black lines के sequence होते है वो क्या होते है, बार कोड़ होते है अब students, हमने देखना यह है कि barcode reader क्यों यूज होता है students, barcode reader इस barcode को scan करने के लिए यूज होता है, और जब हम लोग इससे scan करते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाती है वो सारी information आ जाती है, जो के उस item से related होती है आप लोगों ने देखा होगा, जब आप लोग अपनी items का bill करवाते है grocery stores पर, तो क्या होता है, कि आपकी items को scan किया जाता है और फिर उसके जरिये आप लोगों की bills बनाए जाते है तो students, आप लोग अपनी screens पर देखिए, ये picture आप लोगों को ज़र नजर आ रही है जी, students, ये है barcode जी, और उसके साथ आप लोगों को एक machine नजर आ रही होगी, students, ये क्या है तो students, ये machine आप लोगों ने देखी होगी, जब आप लोगों ग्रॉसरी का bill करवाते हैं, इस टोर्स पे देखी है, जी, students, ये होता है, बार कोड रीडर ठीक है, चलिए, students, अब हम देखते हैं, बिलकुल लास्ट इंपुट डिवाइस जो के है, लाइट पैन students, light pen देखते हैं, कैसे काम करता है, a pen-shaped pointing device, students, ये भी है, एक pointing device, जिस तरह से mouse था और जिस तरह से joystick थी और trackball था, उसी तरह से students, light pen भी क्या है, एक pointing device है, आगे देखिए, it is connected to the monitor, students, ये monitor से connected होती है, और students, हम लोग क्या करते हैं, light pen के जरिए, monitor के साथ, direct connect करते हैं, next, देखिए, they are usually used to draw, students, light pen को हम लोग use करते हैं, different drawings बनाने के लिए, इसलिए ये use होती है, ज्यादा तर, कौन use करता होगा, जो लोग drawing बनाते हैं, computer के ओपर, जैसे के designers हैं, engineers हैं, या architectures हैं, तो ऐसे लोग light pen को ज्यादा तर use करते हैं, अपने computers में, आम तोर पर light pen इस्तमा नहीं होते, usually हम लोग कौन सी pointing device use करते हैं, students, हम use करते हैं, mouse, तो students, अगर आप लोग अपने computers पर कुछ draw करना चाहते हैं, तो आप के लिए, कौन सी device बेस रहेगी, light pen, students, अपनी screen पर देखिए, ये क्या है, students, ये है light pen, और आप लोग देख सकते हैं, किस तरह से हम लोग इस जो के use होती हैं, computer system को instructions और data देने के लिए, तो students, अब हम देखने जा रहे हैं, कि processing unit, ये होता है, चलिए, देखें, जी, students, अब हम लोगों ने बात की थी बिल्कुल, first lecture में, कि किस तरह से computer काम करता है, computer काम करता है, तीन basic rules पे, वो क्या है, students, input, processing, और output, तो students, हम लोगों ने देखा कि input हम किस तरह से देते हैं, और किंट devices के जरिये देते हैं, अब हमने देखना है कि processing के लिए कौन सी devices used होती है, तो चलिए, students, देखें, processing unit, processing unit क्या होता है, students, चलिए, देखें, it is known as system unit, system unit को हम लोगों कहते है, processing unit, जो के हमारी सारी calculations करता है, औ और different काम करता है, वो क्या होता है, students, वो होता है, processing unit, यानि के system unit, it does calculations and carries out many other functions, तो students, ये क्या करता है, ये calculations करता है, जैसे के addition, subtraction, multiplication, और devian, और उसके इलावा भी, ये हमारी काफी mathematical problems को solve करता है, mathematical problems के इलावा भी system unit के और भी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे के बाकी devices को manage करन और memory store करना, जी students, इसलिए इसको कहा जाता है, computer का brain, जैसे के यहाँ आप लोग देख भी सकते हैं, it is known as brain of the computer, जैसे हमारे पास brain होता है, और हम किस से सोचते हैं, अपने दिमाग से सोचते हैं, हम calculations कैसे करते हैं, अपने mind से करते हैं, अपने दिमाग से करते हैं, तो students, उसी system unit है, तो students, system unit को हम लोगों ने divide कर दिया है, तीन parts में, चलिए देखिए, वो क्या parts हैं, सबसे पहले है, ALU, यानि के arithmetic and logic unit, तो students, ये unit जो है, ये सबसे important है, क्योंकि ये use होता है, calculations के लिए, हमारी जितनी भी mathematical problems हैं, जितनी भी mathematical problems हैं, वो सारी कौन solve करता है, वो ALU solve करता है चलिए देखिए, it does the calculations, ये calculations करता है, यानि के addition, subtraction, multiplication, और deviant जैसी जितनी भी problems हैं, वो कौन solve करता है, students, वो ALU solve करता है, चलिए देखते हैं, next unit क्या है, तो next unit है, CU, यानि के control unit, तो students, control के नाम से ही, आप लोगों को पता चल रहा होगा, कि ये unit क्या करेगा, ये आपकी computer की सारी कि सारी activities को control करता है, और इसके इलावा, आपके computer के जितने भी parts हैं, जितने भी input devices हैं, output devices हैं, ये उनको बताता है, कि उन्होंने किस तरह से काम करना है, और उन्हें करता है, आपस में connect, तो चलिए students, next part देखें क्या है, memory unit, it stores data temporarily, तो students, memory के नाम से ही आप लोगों को पता चल रहा होगा, कि ये क्या करेगा, ये data को store करेगा, जिस तरह से हमारी memory है न, हम लोग चीजों को याद रखते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, memory कहते हैं, तो उसी तरह से students, computer का brain, जो कि है system unit, उसकी भी memory होती है, ठीक है, और memory में वो क्या रखता है, वो temporary data को सेव करता है, उस memory में, temporary data का क्या मतलब है, स्पिंट से एक दफा आप computer on करते हैं, उसके बाद जो चीजें temporarily save हो रही होती है, वो सारी save होती है, system unit में, ठीक है, और उसके बाद जब आप लो computer को off कर देते हैं, तो वो चीजें आप लोगों सेव की होती है, उसकी memory में वो disappear हो जाती है, वहां से, storage devices अलग है, उनके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे, लेकिन ये memory unit जो है, ये permanently store नहीं करता चीजों को, ये सिर्फ temporarily data को store करता है, ठीक है students, तो इस तरह से काम करता है हमारा processing unit, तो students, next lecture में हम लोग पढ़ेंगे, कि output devices क्या होती है, और storage devices क्या होती है, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, students, आला हाफिज,